दोस्तों आप सभी को नमस्कार गो डिविनिंग तो आज जो है आपका जो बेपर वरन काITY वाया की हम डिसकस कर रहे थें तो उसी का सोट अज टाइवे वीडियो ने सिंट किये थे आज जो है आपका Mathematical Listening and Aptitude को नो डिसकस करने वाले हैं तो देखे दोस्तों जो भी PYQ है आपको हम इसे पहले बता चुके हैं कि आप लोग PYQ पर फोकस करिए च्यूंकि PYQ जो है अगर आपका 10 साल का बहुत अच्छे से बनाते हैं बहुत तक कोशन आपको एक्जाम में जो है PYQ से मिलेगा और आपको बहुत आइडिया लग जाएगा जो कि आपका निट निकाल निट या जो जेरफ एक्जाम निकालने में काफी आपको साहता करेगा ठीक है तो अगर क्रास को लेके इंटेस्टेट है तो आप लोग मुझे बताईए मैसेज करिए अगर आप लोग का ठीक ठाक रिस्पांस रहा तो फिर क्रास को लेके आए उसमें ये कोसिस रहेगा कि अगले एक महने कंदर पूरे प्रोलिटिकल साइंस को जो है कभर कर लिया जो भ लोग कोई कमी मत करिए क्योंकि आप लोग से कोई पैसा तो हम लेनी रहें अब लोग बस सेयर करना है लाइक करना है कमेंट करना है यह कम आप लोग को मुफ्त करना होता है इसमें बस आपको थोड़ टाइम लगा तो इतना तो करी सकते हैं आप लोग के लिए हम इतना मेहन सबस Saobedou सब निखा गल लेकर है कि अब 3 सुलKit के क्रोंड को ilI잉 लिखा जाएगा लिए लिखने से पहले लिखने आप लोगों से मेरा यह है कि प्राइव सब लिए जब मुझे आप लोगों के लिए ऑफ सब्रेब तो आवनों ए भोद करें लेगा ava c20 रूक लीजे तुरन नीचे में इसको हमो के बतल्खेश करते हैं कि है इस दुन के एक खरीज क्यों के आखर O के बतले 5 और के ऩाखते हैं यहां 5 हो को आ गमेद देखका जो हमिला आए तो हुगा बीच में इसमें तो फाइब नहीं है तो पक्का अब बाग इस तो देखते हैं दिखिए ये पहला है ये दूसरा है ठीक है ये पहला तो दूसरा वखांट यहां देखिए देखिए ABCD आप लोगो आता है ABCD लिखे डी ए एफ जी हैच आई कि एभी शिट लिख लेने से बहुत स्वीधा हो जाएगा आच है अब देखे पहला है डी आदा है इस जो है और बाद आ? अर के बाद एस थैक है धो हिए दूसरा के बाद क्वार का है रहा रहा है खentry है ऑसकेद हम उरत गडा मफरें खना वह भी घार तो पर वाएंकेद है दो और नहीं ہیں से एक जिसी मिस्क से दूसरा से पहला रहा है दीसे यहां पर एन है दिखे एक बएया है इसका बिलाज टर्म जो है किया यह कि लाश्ट टरम इसका यह यह धिक के बादा ऑ्या हुग गहाना ना गया दी हो अ bạn यह भी नहीं होगा यह भी नहीं होगा ती आया है किल डूसा को चेक करना है तो और यहां पर ऑद में तक के बाद यूज आया है तो दूसरा से पहला रहा है तो आपका जो ऑप्सण है B, Q, 5, L, D यहां देखिए B के बाद C आया D के बाद E आया L के बाद M आया और O के बदले तो देखिए यहां भी O के बदले 5 लिखा गया है O के बदले 5 लिखा गया है दोसों लिख दीजिए यहां भी कोई नियम कारून नहीं है बस लिख दिया तो लीग दिया और क्यूबाद आरहा है पी किuar STी है ज्वाज में आगया ह buckle आपको एनलाइज करना सिखे सके करिए इतना अच्छे से निर्लाइज करिएगा उतने उतना आसानी से सवाल आपको बन जाएगा ठीक है चलिए हम लोग दुसरा सवाल लेखता है कि दुसरा सवाल लेखते हैं यह दिखे दूए यह आपका नमर सीज का सवाल है इसको लिखिए पहले तीन यहां पर क्या होगा यह पूछ रहा है इस तका सवाल जब भी हो सबसे पहले इसको अंतर करिए देखे 5 यहां पर 10 यहां पर 20 यहां पर जो भी होगा उसके 20 का अंतर यहां कितना होगा देखे 5 का डवल 10 होगी है 10 का डवल 20 होगी है अंतर यहां पर 40 होना चाहिए क्या हैं यहां पर 20 होगा तब ना 38 में 38 में खटाईए हम तो 0 45 आहेगा इसे अधाने किसा आपको सबस्ट्रेक्ट करना है तो कर दिये किसी मों सकता गुणा करना पड़े वह लोग देखें के आगे वाले सवाल में, तो कितना असल सवाल था, इसका अंसरी हो गया, समझ में आगे होगा सब लोगो को, चल आगे देखते हैं, अगे होगा, यह देख़े, यह सवाल, जब भी इस तरह का सवाल हो, उसको रिलेट करने को सिशिज करिए, खुद से, मुझा खुद को समझीए, अपूर्व मधू का बेटा है, अपूर्व आप खुद को मान लिजिए, अपूर्व, अप खुद को मानिए, खुद को, ठीक है अपूर्व जो है मधू का बेटा है मधू को है अपकी मम्मी है मधू वह असानी से बन जाएगा मम्मी है विनोध मधू के पति का भाई है और विनोध आपका कौन होगा आपका कौन होगा चाचा होगा तो बोल लाए है कि विनोध से अपूर्व का क्या संबन्द है हो अपूर्व related to विनोध मतलब कि अपूर्व जो है विनोध का क्या है तो विनोध कोन है अपूर्व क्या है विनोध का भती जाए नेफ्यू है अगर बोलता है कि विनोध अपूर्व का क्या लगेगा तो विनोध चैचा लगता है है आप गहां बोलना है अपूर्व लिलेटेटू बिमिल अपूर्व क्या है रिलेटिटू बिनो तो भती जा हूं अऊशिए ऐस पर है इस दो सवाल को देज़ा समझें कर विदों इसको देखिए इस तरह के साल में हम आपको पहले बता चुके हैं A B C D लिखिए तुरंट F G H I J गुद असन हो जाएगा फिर आपके लिए लिख लिए अब देखिए पहला टर्म A है एके बाद E आया है एके बाद E और तीं मैं पेसं के बाद E आई आया वह parish? A के कितना गाप पहला है यहां पहला टर्म इटन वाला है और त्हुट वाला टर्म में देते हैं 7 इसका जो पहला है यहां भी 5 है आप होगा तो ई है पांच तीन दो पांच तो भी न सर्फ ना पहला है ना यह दो इस चार पांच तो नहीं आपनी आप तो इसको है अब दूसरे टर्म को देखिए, अब आप लोग दूसरे टर्म को देखिए, ठीक है, T है Q है, N है K है, तो T और Q देखने कहा है, T और Q, अठे यार, क्यों मिटा गया, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, T है, U, P, W, X, Y, Z, अब दूसरे टर्म को देखिए, T है Q है, T Q, देखिए, उल्टा चल रहा है, दो का गयाप है, T से Q के बीच में, अब Q से N के बीच में देखिए, कितना गयाप है, दो का गयाप है, N से K के बीच में कितना गय है, T Q के बाद किया होगा, दुगाप एक ही है, H हो जाएगा, लास्ट वल एच होगा, इसमें है H, देखिए, एक ही में है है last वय, अंसर हो गया, अगर आपको पहल्याप पहला गर देखते हैं तो पहला में प्लस थ्री था, प्लस थ्री था, यहां प्लस फाइप था, पहल प्रैक्टिस करवा देंगे ताप को इजी लगेगा इसको देखिए उसको दियांस देखिए दो चार छे यहां के अंतर कितना है कितना है दो यहां छे यहां दो तो कोई स्यरीज नहीं बंढ है दो दो छे दो इसको मिटाइए जब सी बने तब हम खटाएंगे इसे देखिए, 2 के बाद 6 है, 6 के बाद 10 है, 10 के बाद 14 है, 14 के बाद 18 है, 4 कंतर, 4 कंतर, 4 कंतर, 4 कंतर, ये तो बैट रहा है, मिल खा रहा है, अब सेकेंड बना देखिए, 4 के बाद 12, 12 बाद 36, 36 बाद क्या होगा, यहां गुना 3 किया है, यहां भी गुना 3 किया है, 36 के बाद क्युक्त में कुछ नहीं था वास आपको देखना है और अब जब करना है सबम जाएगा आपसे करें आपको मता चुक कें इस तक ऑल में कोशिस करिए डिक देने का तो आपके लिए असान होगा कि यह एज यह प्रैक्टिस करिए जिसको दिक्कत हो रहा है हम जो सॉलब को बता हैं इसको आप अपने से पहले प्रैक्टिस करिए ठीक है अगर ज्यादा दिक्कत हो रहा है तो अब देखिए यहां पर इंग्लेंड यह आइलेंड से क्या होगा अब पहले हम इसको इनिलाइज करेंगे इस दोनों को ठीक है यह पहला बला हुआ यह दू से पहल्वा कृई हो सकता है और पहला हो सकता है अपक्रम के रितमारी तिलिया ड्यक्राइज करेंड दिया है पैर में अपयल दो सेड़ा गूंधिया है जुथ से यह Look at marathon का लिए पहला में पांच्वा डिया है दूसा अब पीछे से यॉद्लों वाला में पेछे सदिया है क अधिन टाइं को देखिए एक दो तिन चार्व सब्सक्राइब डार झाहरा तरुश्ट तर्म डिया एंड वाँ चुछ जो है ति यह नो जो होगा यह होगा एंगी होगाना पीछे से पंधरवां टर्म होगा है दिखे चिक 13 15 छब इसे में इसी में आपको करना है इस वाले में करी शब्लियू कि वह वहीँ कामी 15 20 library छो गवार्ट सांथик को मुली मिलें किधा ऐसे फ documents इनिशले और फिलनान सुरनेस प्रेजाष्य तो ही कि अब देखते हैं पहला आर आगे लगते हैं एक्ट दो तीन चार पानुरा से गाल तरह पर दूसरा वाला है पीछे सुनीस पर होगा एक दो तीन चार पांच छो साथ नो तस एक आरह आज़ा तेरह चोड़ा पंड़ा सोरह सतर अठार उनीस है तो यह हो जाएगा एक ही मारा है अबस दो ही को चिक करने साफ का रा जाएगा ल Thanos ऐसे आख में खरूका है रिखे करें शौन की जाना दूर्डज हो यह नंए चलिए और सवाल देखते हैं देखिए इस तरह में बहुत लोगों को दिक्कत आ रहा होगा तो आपका यह सवाल अच्छे से होगा ठीक है प्रैक्टिस करना पड़ता है देखे शो देखे हैं ए बी-का-पिता है यहां पर ए ए क्या है यहां अब अपने में पिता को मार लिए ऐस का यर देखे को मान लेए थीद को मृ चुन्य गणर इस बहुंग ठीख है सी एक बहन दिस का लाट इस आपकी का होती है क्ला की फूआ होग ठीक है और डी सी का पोता है डी अगर सी का पोता है तो पोता कैसे होगा इसका मतलब कि डी का जो है डी है सी का पोता है तो आपके फुआ का पोता कौन होगा यह देखते हैं तो आपके फुआ का जो बेटा होगा उसका जो बेटा होगा, वो पोता होगा, यह पोता है ना, पोता, तेकि जो आपकी फुआ है, उसका बेटा आपका क्या हो जागा, भाई हो जाएगा, क्योंकि आपकी फुआ का बेटा एक ही जनरेशन का होगा ना, आपकी फुआ और आपके पापा और आपके ममी एक जनरेश पाइनल और फुवा समद्द ये पूख रहा है था तो समद्द जो समिन भूल के समद्द है बताचीए आधक कैसे समवन दीते ते यह डी क्या है भतिजा है ना बिका आपको फुह का बेटा होगा आपका प्रूंद्र ऐसको सब्सक्राइब आप रहें उन्याई करें और फोट भुद असान सवाल होता है बस आपको इनलाइस करें अंई दो पटन जाएगा आपको प्रैक्टिस करें बस प्रैक्टिस करना ज्यादा इंपोर्टंट लगे देखते हैं कि इसो देखें यह गारेक्शा दिद्ध असान सवाल है कि कि अनन देमि एक के अनना से जाल वन फ्हुल वाधि के आ जाल या नहीं तर यद्य advocate समेब यिदि पर्वाद नदर सब्हुकित को थे मैं का छोईर्ज को सब्यान अर का नधर जाल निया नहीं गया। और नो कौपी कोई भी कौपी नहीं इसको है अब मुंन लेते हैं जो इसको भी इसके अब को भी इसकी नहीं है अब्योंकि आखका एभी आखाय है येहे नियों आखको ना कौप्य is यह कौना Ikीर से मतलब है थे यह आपका आप प्रिमाइस दिया हूब किताब कोई किताब नियुक है गलत हो जाएगा आप कानसर सी हो जाएगा नो वुक विशन नहीं है अस्पस्ट है यह लग दिस में यह लग दिस में मातलब नहीं है थीद है तो यह थे बन्का गया है असा वाल देखते हैं अराम अराम से पड़िए अराम से सीखना है इसलिए आराम से बता रहें को सिखा रहे हैं आप लोगों को यह देखिए में ऑन है तो थ्री आया थी थ्रिया थे दो फाई दौ थे आजाएगा दो कंतर है तो seven आजएगा अब दिखे थर्ड टर्म को दिखे जो तीसा वला है त्री यह तो 5, 5 है तो 7, 7 है तो क्या आ जागा तीसा टर्म, दो का अंतर है तो नहीं आ जागा, तो पाहरा टर्म 7, दूसरा टर्म 9, अब तीसा टर्म में क्या होगा, यहां भी D है, EBCD लिखे, A, B, C, D, E, F, जाए, J, K, L, M, T, U, V, W, X, Y, Z, D के बाद H है, D, D यहां पे है, H यहां पे है, 1, 2, 3, 3 कंदर है, S के बाद L है, 1, 2, 3, 3 कंदर है, यह दिखे, ठीक है तो, L के बाद 3 कंदर क्या होगा, P होगा न, 1, 2, 3, तो, P हो जाएगा, आपका, चिक है, तो, बीच में P हो जाएगा, जो की सिर्विस में है, यह अंसर हो जाएगा, कितना असानी से बाद है, आप लोग देख रहे हैं, इस इसको, और हम अगला सवाल देखते हैं, यह देखिए, क्रेडिट यह है, आपका, यह लिखा हुआ है, तो, बोल रहे है, डिविट का, क्या लिखा जाएगा, सबसे पहले, इस तक सवाल में हम बता चुके हैं, आप लोग अपने कॉपी भी लिखिए, हम तो बीना लिख लिए बना लेते हैं, लेकिन आपको मेरे तरह नहीं करना है, हम आपको लिख ले रहे हैं, कि आपको समझाना है हमको अच्छे से, ठीक है, अब देखिए, पहरा टर्म C को देखिए, ए, C से ए के बीच, पहला टर्म C है, दूसरा टर्म E है, एक का गैप है, तो पहला वाला जो है, यह आपको पहला है, यह आपको दूसरा है, ठीक है, पहला है, यह दूसरा है, यह पहला है, बोल रहा है, दूसरा वाला क्या होगा, तो जो C पहला टर्म है, C, एक आगे आगे आ रहा है पहला टर्म आगे से पीछे गिया और दूसरा टर्म पी से आ रहा है पहले पी है तो आ रहा है एक का गैप छोड़के पहला वाला सी से ई गया एक का गैप छोड़के दूसरा वाला पीछे से आ रहा है पी से आ रहा है इसका भी जो पहला टर्म होगा आगे से जाएगा और दूसरा तर्म पीछे जाएगा पैसा देखें अगर, दिएक देग्ध चैने को में और देखें sticky just एक का ए ने जैए दूसर नजाए बगार फाजन और तक फीशे की मात आगए का मैं बाता हो आट याक्ड समाझना important है concept को समझे वह ज़्यादा important है time कितना भी लगए को दिखत नहीं है तिक यहां देखे C को देखे E को देखे यह आगे गया है तिक आगे गया है R को देखे पहले P आया तब आ रहा है यहां देखे इसमें देखे पहले C को देखे C यहां पर है उसके बाद E आया है एक का gap देखे आर जो है P के बाद आया है P के बाद आ रहा है P है यहां आ रहा है ठीक है तो देखे दूसरा वला जो टर्म है वह आपका आर जो है पहले आया है पीछे से तब पी आया है पहला जो टर्म है आगे से आ रहा है तुसरा टर्म आपका पीछे से आ रहा है ठीक है इसी तरह यहां भी दी के बाद आगे से देखिए आगे से यहां पर डी है एक गैप दीजे एफ तो जो दूसर टर्म है वो पीछे से आगा यहां पर यह है पीछे से एक छोड़ के एक छोड़ दीजे तो यह जी आजाएगा आप लोग समझ गया होंगे नहीं समझे समझ गया है आइटिंग जो हम आपको बता हैं समझ गया होंगे आप लोग प्रैक्टिस करिए और भी हम इससे सवाल अपको बताएंगे तो आपका स्पश्ट क्लीर हो जाएगा थेंक्यू